हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel दोस्तों। और आज आप सभी के लिए हमने फिर से एक नए वीडियो लेके आए हैं दोस्तों। और आज की वीडियो है कि हम लोग photoshop में फेस कैसे क्लीन करेंगे। जैसे कि आप लोगों को यहाँ से यूट्यूब के थंबनेल में दिखे होंगे कुछ इस तरह के आपको इमेज, जो कि दिखता हुआ कुछ इस तरह के हमारे दाग धब्बे वाले इमेज है, और इसको हमको क्लीन करके कुछ इस तरह से बनाना है इमेज को, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो में हम देखेंगे फेस क्लीन अप कैसे करते हैं और फेस से दाग धब्बे कैसे हटाते हैं। तो आप लोग अगर हमारे चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियोज को लाइक करके अपनी दोस्तों के साथ में भी शेयर कीजिए। चलिए आज की टॉपिक हम अपनी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करना है आपको दोस्तों, अपनी photoshop को ओपन कर लेना है। चलिए हम यहाँ से photoshop 7.0 को यहाँ से ओपन कर चुके हैं और आपकी अपनी फोटोज को अब यहाँ से ले लेना। चलिए ये मेरा फोटोज है, यहाँ से हम ओपन कर चुके हैं। आपको भी अपनी फोटोज को ओपन कर लेना है और ये फोटो खराब ना हो इसीलिए इस पर राइट क्लिक करके इसको इनकी डुप्लीकेट ले लेना है एक पीस, ठीक है। ओके कर देंगे, इनकी एक डुप्लीकेट बन गए हैं। अब यहाँ से चलिए हम इस फोटोज के ऊपर काम करते हैं, ठीक है। चलिए इस फोटोज को सबसे पहले यहाँ से देखिए, थोड़ा सा लाइट इस फोटो में कम दिख रहा है, इसके लिए कीबोर्ड से आपको कंट्रोल एम बटन प्रेस करना है, ठीक है। यहाँ पे मूव पे आके कंट्रोल एम बटन प्रेस करेंगे, यहाँ से कर्व्स ओपन हो जाएगा। यहाँ से इसको थोड़ा सा लाइट बढ़ा देना, ज़्यादा नहीं बस थोड़ा सा, ठीक है। और यहाँ से अपने फोटोज के अकॉर्डिंग आप बढ़ा लीजिएगा, ठीक है। यहाँ से ओके करेंगे। नेक्स्ट क्या करना है आपको, यहाँ से लेयर पैनल आपको ओपन करना है। अगर लेयर पैनल ओपन नहीं है तो यहाँ से विंडोज में जा करके यहाँ से लेयर पैनल को एक्टिवेट करके ओपन कर लेंगे आप, ठीक है। नेक्स्ट क्या करना है, इस फोटोज को आपको इस दोनों लेयर जो है बैकग्राउंड और यहाँ पे फर्स्ट लेयर है, इस दोनों को मर्ज कर लेना है, ठीक है। कंट्रोल ई बटन दबाएंगे, कीबोर्ड से मर्ज हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या करना है, इस लेयर का एक डुप्लीकेट लेना है, कंट्रोल जे बटन दबाएंगे तो एक डुप्लीकेट आपको यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। डुप्लीकेट लेयर आने के बाद में इसका लॉक यहाँ से लगा हुआ है, लॉक पहले हटा लेना इनका, ठीक है। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे, लॉक हट जाएंगे इनका, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से कंट्रोल जे करेंगे, देखिए यहाँ से लेयर का क्या है, डुप्लीकेट हो चुका है, ठीक है। तो चलिए लेयर पैनल को बड़ा कर लेते हैं। अब यहाँ से देखिए लेयर डुप्लीकेट हो चुका है। ये डुप्लीकेट वाले जो लेयर है ना, इस लेयर को सेलेक्ट करके और यहाँ से हमारा नॉर्मल है, इसको यहाँ से जा करके विविड लाइट कर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ से विविड लाइट हो चुके हैं, ये फोटो आपका खराब नहीं हुआ, ये मत समझिए फोटो खराब हो गया, ठीक है। ये करने के बाद में करना क्या आपको, कीबोर्ड से कंट्रोल आई बटन प्रेस करना है, ठीक है। कीबोर्ड से कंट्रोल आई बटन प्रेस करना है। नेक्स्ट क्या करना है आपको, यहाँ से फिर फिल्टर पे जाना है, फिर यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेंगे अदर का और यहाँ से हाई पास, ठीक है। यहाँ से हाई पास पे चले जाना है। हाई पास पे जाने के बाद में आपको हाई पास कितना देना है फोटोज के ऊपर, जितना पे आपको लगे कि फोटो स्मूथिंग दिख रहा है, ठीक है। चलिए अपने फोटोज के अकॉर्डिंग आप ये रख लीजिएगा, ठीक है, जितना पे आपको ये बेस्ट लगे, ठीक है। ये चलिए हम इसको 60 के आसपास रख लेते हैं, ठीक है। 60 के आसपास सही लग रहा है, 60 के आसपास इनको रख लेते हैं, ठीक है। और इसको हम यहाँ से ओके करते हैं। नेक्स्ट क्या करना है, फिल्टर पे दोबारा जाना है और ब्लर का एक ऑप्शन मिलता है, ब्लर के आगे यहाँ से जाएंगे तो गॉसियन ब्लर मिलेगा, इस पे जा करके आपको और इसको उतना रखना है जिसके हिसाब से आपको स्मूथिंग दिखे पिक्चर। इसको ज़्यादा से 1.1 से लेकर के 2 तक ही रखना है, ज़्यादा मत दीजिएगा, नहीं तो फिर फोटो के ऊपर क्लीन अप नहीं हो पाएंगे अच्छे से। इनको जितना ज़्यादा कम रखे उतना ज़्यादा बेहतर रहेंगे मेरे हिसाब से, ठीक है।
चलिए इनको रखते हैं फोर के आसपास में, सही रहेंगे। ओके कर रहे हैं। नेक्स्ट क्या करना है आपको, इसके ऊपर अब लेयर मास्क अप्लाई करना है। तो लेयर मास्क अप्लाई करने से पहले हमारा फोरग्राउंड कलर और बैकग्राउंड कलर, यहाँ से फोरग्राउंड कलर व्हाइट रहना चाहिए और यहाँ से नीचे बैकग्राउंड कलर जो है वो ब्लैक रहना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ से सिंपल हम कर देते हैं व्हाइट और ब्लैक यहाँ से कलर। नेक्स्ट इसके ऊपर हम लोग यहाँ से अब लेयर मास्क ऐड करेंगे, ठीक है। ये लेयर मास्क ऐड हो गया है, यहाँ पे देखिए व्हाइट दिख रहा है और कीबोर्ड से जब कंट्रोल आई अब हम प्रेस कर रहे हैं तो ये ब्लैक हो जाएंगे, ठीक है। और मेरा फोटो पे से जो भी चीज अप्लाई हुआ था वो भी साइड हो गया। अब क्या करना है, इस फोटोज के ऊपर आपको लेयर मास्क सेलेक्ट होने के बाद में यहाँ से आपको ब्रश टूल लेना है और ओपेसिटी और फॉलो ये दोनों हंड्रेड हंड्रेड रखना है। ब्रश थोड़ा सा नॉर्मल वाला रख लेना है, स्मूथिंग वाला, यहाँ से थ्री हंड्रेड का ब्रश ले लेंगे, ठीक है। और इनका साइज अपने अकॉर्डिंग बड़ा छोटा कर लीजिएगा आप, ठीक है। और अब क्या करना है, फेस पे चलाना, जहां जहां आपको दिख रहा है दाग धब्बे वहां वहां ब्रश चलाना है आपको। देखिए यहाँ से क्लीन अप होना बहुत ही अच्छी तरह से क्लीनिंग हो रहा है। जहां जहां आपको दाग दिखे वहां वहां आपको ब्रश चला देना है। चलिए चलिए तो हम क्या करते हैं, फटाफट ब्रश को यूज करके फटाफट ब्रश चला लेते हैं फोटोज के ऊपर। ब्रश का साइज छोटा बड़ा कर करके जहां जहां जरूरत के अकॉर्डिंग अपने अकॉर्डिंग यहाँ से कर लेना है आप लोगों को। तो देखिए अब देख सकते हैं आप लोग फोटो पूरा क्लीनिंग हो चुके हैं। इन साइड नहीं हुए थे, चलिए इन साइड भी कर देना है। तो इस तरह से आप लोगों को फोटोज के ऊपर ये सारा पिंपल्स यहाँ से रिमूव कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट काम क्या करना है आप लोगों को, फोटोज के ऊपर यहाँ से फिल्टर में जाना है और यहाँ से फिल्टर में जाने के बाद में इमेजनोमी का ये ऑप्शन मिलेंगे आपको, ठीक है। यहाँ से फिल्टर में जाने के बाद में यहाँ से इमेजनोमिक, लेकिन इससे पहले क्या कीजिएगा, वहां से इस दोनों लेयर को मर्ज कर लीजिएगा। ये ये जो हमारा पिंपल है ना, ये रिमूव होने के बाद में दोनों लेयर को मर्ज करना। मर्ज कैसे करना है, कंट्रोल ई से, ठीक है। कीबोर्ड से कंट्रोल ई कीजिएगा, मर्ज हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ से आपको फिल्टर पे जाकर के इमेजनोमिक, अगर ये आपके photoshop में ऑप्शंस नहीं दिख रहे हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, नेक्स्ट में इस इसके ऊपर हम वीडियो बना देंगे आपके लिए, ठीक है। ये इमेजनोमिक का ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ से पोर्ट्रेचर का यहाँ से ऑप्शन दिखेंगे, इस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। और इस पे क्लिक करने के बाद में क्या करना है, यहाँ से सबसे पहले सेटिंग में जाकर के इसको यहाँ से स्मूथिंग का हाई ऑप्शन चूज कर लेंगे और यहाँ पे नीचे यहाँ पे देखेंगे शार्पनेस का ऑप्शन, इसको लो कर देना है और सॉफ्टनेस का थोड़ा सा बढ़ा देना है, जितना पे आपको पिक्चर सॉफ्टनेस दिखे, ठीक है। और यहाँ से ओके कर देना। देखिए दोनों पिक्चर में क्या अंतर दिख रहा है। ये फर्स्ट वाले मेरा ओरिजिनल इमेज है, देखिए यहाँ पे अप्लाई क्या हुआ, इसके ऊपर फिल्टर अप्लाई हो गया, ठीक है, स्मूथनेस का, ठीक है। अब यहाँ से क्या करते हैं, इनको ओके करते हैं। देखिए इस पिक्चर में ऑटो चेंज हो जाएगा पूरा फेस का रिएक्शन सब।
देखिए यहाँ से सारा का सारा चेंजिंग हो चुके हैं इस फेस के ऊपर में, स्मूथ हो गए, ठीक है। अब इस पिक्चर के ऊपर में करना क्या है आपको, यहाँ से अब कंट्रोल कीबोर्ड से आपको कंट्रोल बी बटन दबाना है, यहाँ से कलर बैलेंस का ऑप्शन खोलना है, ठीक है। कलर बैलेंस यहाँ पे आ चुका है। नेक्स्ट में क्या करना है, यहाँ से थोड़ी सी यहाँ से यहाँ पे मैगेंटिया है, ये इसको थोड़ा सा बढ़ा देना है और यहाँ से येलो को थोड़ा सा बढ़ा देना है। देखिए पिक्चर के ऊपर थोड़ा सा लाइटनेस आ चुके हैं, बढ़िया लग रहा है। नेक्स्ट क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल एल बटन प्रेस करना है और यहाँ से लेवल्स को ओपन करना है और पिक्चर का लाइट अपने अकॉर्डिंग बढ़ा लेंगे, ठीक है। चलिए पिक्चर पे लाइट भी बढ़ चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि थोड़ा सा रेड रेड दिख रहा है, इनको भी आप चाहे तो रिमूव कर सकते हैं। इसके लिए करना क्या होगा, यहाँ से जाए पैच टूल लीजिए और यहाँ से इनको डेटा को यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए जहाँ पे भी दिख रहा है, और यहाँ से अच्छे स्किन वाली जगह पे ले आकर के इनको छोड़ दीजिए। देखिए यहाँ से रिमूव हो चुका है। तो इस तरह से रिमूव कर सकते हैं। देखिए इस पिक्चर में कितना अंतर लग रहा है पहले वाले पिक्चर में और अब की पिक्चर में कितना अंतर है सारा देख सकते हैं, यहाँ से देख लीजिए। चलिए इनको छोटा कर लेते हैं इन पिक्चर को और इन इमेज को देखते हैं और इन इमेज को देख लीजिए। बिफोर आफ्टर आप खुद ही देख सकते हैं दोनों इमेज में क्या अंतर लग रहा है। तो इस तरह से हम लोग फेस को क्लीनिंग करेंगे photoshop के अंदर में। और आपको ये वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियोज़ को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और अभी तक आप हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में photoshop पर ढेर सारी ट्रिक्स एंड ट्रिक्स लेकर के। तब तक के लिए बाय।